नमस्कार स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल यानी कि सत्र 2024-25 में PRIVATE STUDENTS के रूप में या स्वाध्यायी छात्र के रूप में किसी भी UNIVERSITY से, छत्तीसगढ़ की किसी भी UNIVERSITY से परीक्षा फॉर्म भरने वाले हैं। तो ये वीडियो HEMCHAND YADAV UNIVERSITY Durg या Pt Ravishankar Shukla University Raipur या Shaheed Nandkumar University Raigarh या अन्य किसी भी छत्तीसगढ़ की UNIVERSITY के स्टूडेंट्स के लिए लागू होगा। ये इंफॉर्मेटिव वीडियो है इन सभी यूनिवर्सिटीज़ के, यानी छत्तीसगढ़ के किसी भी विश्वविद्यालय में यदि कोई स्टूडेंट PRIVATE STUDENT के रूप में या स्वाध्यायी स्टूडेंट के रूप में इस बार BCom, BSc, BA की परीक्षा देने की सोच रहा है तो ये वीडियो उनके लिए बहुत IMPORTANT है। तो हम इस वीडियो में क्या-क्या कवर करेंगे ये हम आगे देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप सबको पता होगा कि इस सत्र से यानी सत्र 2024-25 से पूरे छत्तीसगढ़ में NEP 2020 लागू हो गया है। तो NEP 2020 के लागू होने के बाद PRIVATE STUDENTS के लिए क्या नया है, उसके क्या-क्या नए पैरामीटर्स आ गए हैं PRIVATE STUDENTS के लिए भी, वो इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो NEP 2020 लागू होने के बाद जो स्टूडेंट्स प्राइवेट के रूप में इस बार एग्जाम देना चाह रहे हैं, BCom, BSc या BA, उनके मन में कुछ सवाल हैं। पहला सवाल उनके मन में है कि PRIVATE STUDENTS के लिए एनुअल एग्जाम होगा जैसा अभी तक होता आया है, या उनके लिए भी सेमेस्टर एग्जाम लागू होगा जैसा कि इस सत्र से रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए हो गया है। आप सबको पता होगा कि इस सेशन, इस करंट सेशन से रेगुलर स्टूडेंट्स के किसी भी कोर्स के लिए, सब के लिए सेमेस्टर प्रणाली चालू हो चुकी है। तो क्या PRIVATE STUDENTS के लिए एनुअल एग्जाम होगा या सेमेस्टर एग्जाम होगा, ये पहला प्रश्न हर किसी PRIVATE STUDENT के मन में है। अगला सवाल जो PRIVATE STUDENTS के मन में होगा कि NEP 2020 लागू होने के बाद PRIVATE STUDENTS के लिए क्या-क्या विषय, क्या-क्या सब्जेक्ट्स होंगे BA, BCom, BSc में। तो हम ये प्रश्न का भी जवाब इस वीडियो में कवर करेंगे। अगला क्वेश्चन जो PRIVATE STUDENTS के मन में है, जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि PRIVATE STUDENTS के लिए NEP लागू होने के बाद इंटरनल मार्क्स होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि पिछले सेशन तक यानी पिछले साल तक जब एनुअल एग्जाम होते थे PRIVATE STUDENTS के लिए तो उसमें इंटरनल मार्क्स नहीं होते थे PRIVATE STUDENTS के लिए। इंटरनल मार्क्स केवल रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए होते थे। तो क्या NEP के बाद PRIVATE STUDENTS को इंटरनल मार्क्स मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? ये क्वेश्चन बहुत IMPORTANT है क्योंकि इससे स्टूडेंट्स का परसेंटेज और पास होने की संभावना पे बहुत बड़ा इफेक्ट होता है।
तो इन सभी प्रश्नों का जवाब हम इस वीडियो में स्टूडेंट्स को देंगे। मेरा आपको सुझाव है कि पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखें और ये वीडियो अपने मित्रों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ यदि आप इस साल प्राइवेट स्टूडेंट के रूप में किसी छत्तीसगढ़ की किसी भी यूनिवर्सिटी से फॉर्म भरने की सोच रहे हैं तो आप Sai College के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आज ही और बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी हम इस संबंध में नया वीडियो बनाएं तो आप तक सही जानकारी समय पर मिल सके। तो इस Sai College की वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें आज ही। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम NEP 2020 लागू होने के बाद PRIVATE STUDENTS के लिए नया क्या है और एक एक करके तीनों क्वेश्चंस का जवाब आपको देंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो सभी के मन में था कि NEP लागू होने के बाद इस सत्र 24-25 से छत्तीसगढ़ की सभी यूनिवर्सिटीज में अगर कोई स्टूडेंट प्राइवेट के रूप में परीक्षा देने वाला है तो वो एनुअल एग्जाम के रूप में नहीं देगा, वो भी सेमेस्टर एग्जाम के रूप में देगा। यानी PRIVATE STUDENTS के लिए सेमेस्टर एग्जाम प्रणाली लागू हो गई है इस सत्र से। यानी कि फर्स्ट ईयर जो है वो दो सेमेस्टर में बटा होगा, पहला सेमेस्टर और दूसरा सेमेस्टर, और पहले सेमेस्टर की परीक्षाएं संभवतः दिसंबर के महीने में होंगी और दूसरे सेमेस्टर की परीक्षाएं संभवतः मई जून के महीने में होंगी। तो रेगुलर स्टूडेंट्स के समान PRIVATE STUDENTS के लिए भी इस सत्र से सेमेस्टर प्रणाली लागू हो गई है। दूसरा जो क्वेश्चन सभी के मन में था कि PRIVATE STUDENTS के लिए सब्जेक्ट्स क्या होंगे, तो हम ये आपको बता दें कि NEP लागू होने के बाद मुख्यतः जो मेन सब्जेक्ट्स होंगे वो BA, BCom, BSc के स्टूडेंट्स के लिए कुल छह सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट्स होंगे। DSC 1, DSC 2, DSC 3, GE, VAC, AEC या SEC। यहां स्क्रीन पे गलती से DSC 2 दो बार लिखा गया है, DSC 3 है वो, उसको आप DSC 3 पढ़ें। तो DSC, DSC यानी कि अब इनका अर्थ क्या है, DSC, GE, VAC, AEC, SEC का अर्थ क्या है, ये हम अगली स्लाइड में आपको दिखाएंगे। पर जो कोड होगा, कोर्स कोड होगा, वो इस प्रकार से होगा, DSC 1 2 3, GE, VAC, AEC या SEC। अब जैसा हमने आपको बताया कि इनका, इन कोड्स का मतलब क्या होगा, कोर्स कोड्स का मतलब क्या होगा, तो सबसे पहले DSC का मतलब हम समझ लेते हैं। DSC का अर्थ है डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स। आप केवल अभी इसको यही समझें, कोड से उसका अर्थ समझ जाएं, बाकी हम सब्जेक्ट्स के संबंध में एक अलग से वीडियो बनाएंगे और इसी यूट्यूब चैनल में पोस्ट करेंगे। तो अभी हम फिलहाल आपको नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स और उसका कोड समझा रहे हैं। तो DSC, जो तीन DSC होंगे, DSC 1 2 3, उसका अर्थ है डिसिप्लिन स्पेसिफिक कोर्स। G, जो एक पेपर G का होगा, उसका अर्थ है जेनरिक इलेक्टिव। एक पेपर VAC होगा जिसका अर्थ है वैल्यू एडिशन कोर्स, और एक पेपर एसईसी या एईसी का होगा, जिसको कहेंगे स्किल एनहांसमेंट कोर्स या एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स। सब्जेक्ट के बारे में विस्तृत जानकारी के लिए हम एक अलग से वीडियो Sai College के यूट्यूब चैनल में डालेंगे, तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को, ताकि जब वो वीडियो डले तो आप उसको और अच्छे से समझ सकें। इस उस वीडियो में हम ये बताएँगे कि BA, BCom, BSc के लिए सब्जेक्ट्स क्या-क्या लागू होंगे। अगला जो क्वेश्चन स्टूडेंट्स के मन में है वो है इंटरनल मार्क्स को लेके, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हम ये बता दें कि NEP 2020 लागू होने के बाद सेशन 24-25 से PRIVATE STUDENTS के लिए भी इंटरनल मार्क्स होंगे। ये बहुत बड़ी खबर है इन सभी PRIVATE STUDENTS के लिए जो इस बार छत्तीसगढ़ के किसी भी यूनिवर्सिटी, चाहे वो HEMCHAND YADAV UNIVERSITY Durg हो, चाहे Pt Ravishankar Shukla University Raipur हो, चाहे Shaheed Nandkumar Patel University Raigarh हो, इन या छत्तीसगढ़ की अन्य कोई भी यूनिवर्सिटी हो जहाँ से कोई स्टूडेंट अगर प्राइवेट या स्वाध्यायी छात्र के रूप में परीक्षा फॉर्म भरने वाला है तो उनके भी इंटरनल मार्क्स होंगे। अब इंटरनल मार्क्स किस, किस प्रकार से दिए जाएँगे ये हम इस वीडियो में आगे कवर करेंगे, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो स्टूडेंट्स, हम आपको बता दें कि इंटरनल जो टोटल जो एग्जामिनेशन होगा, सेमेस्टर का एग्जाम होगा, उसमें मार्क्स के दो हिस्से होंगे। पहला हिस्सा होगा 70% नंबर जो एंड सेमेस्टर एग्जाम होगा, यानी सेमेस्टर की जो परीक्षा होगी वो 70% अंक की होगी, जो विश्वविद्यालय द्वारा आपकी कॉपीज के मूल्यांकन के बाद दिया जाएगा। और 30% इंटरनल असेसमेंट यानी कि इंटरनल मार्क्स होंगे जो कॉलेज निर्धारित करेगा, आपके किस बेसिस पे करेगा वो हम इस वीडियो में आपको आगे बताएँगे कि आपको 30% इंटरनल मार्क्स किस प्रकार मिलेंगे। तो ये समझ लें, हर थ्योरी और हर प्रैक्टिकल पेपर में जो 100% नंबर है उसके दो हिस्से होंगे। पहला हिस्सा 70% जो एंड सेमेस्टर एग्जाम यानी कि सेमेस्टर परीक्षा के बेस पे होगा, और 30% इंटरनल मार्क्स जो आप इंटरनल मार्क्स की एक प्रणाली है जो कॉलेज देगा। अगला, इसके बाद हम आपको डिटेल में बताएँगे ये 30% इंटरनल मार्क्स आपको किस प्रकार से मिल सकेंगे। तो PRIVATE STUDENTS के लिए इंटरनल मार्क्स कैसे दिए जाएँगे, इसको हम इस वीडियो में आगे समझते हैं। तो 30% इंटरनल मार्क्स के, के दो हिस्से होंगे। पहला हिस्सा होगा 10% असाइनमेंट के बेस पर और 20% इंटरनल टेस्ट के बेस पर। जी हाँ, ये PRIVATE STUDENTS पर भी लागू होगा। जिस प्रकार से ये रेगुलर स्टूडेंट्स पे लागू हुआ है इस सेशन से, वैसे ही ये PRIVATE STUDENTS पे भी लागू होगा कि 30% इंटरनल मार्क्स के दो हिस्से होंगे, 10% असाइनमेंट के बेस पर और 20% इंटरनल टेस्ट के बेस पर। अब इस वीडियो में हम आगे देखेंगे इन दोनों के बारे में डिटेल्स, असाइनमेंट किस प्रकार से होगा और इंटरनल टेस्ट किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले बता दें आपको कि हर विषय में, हर सब्जेक्ट में एक असाइनमेंट आपको जिस भी कॉलेज में आप फॉर्म भरेंगे वहाँ पर एक असाइनमेंट दिया जाएगा जिसकी एक लास्ट डेट होगी और उस असाइनमेंट को आप भर के कंप्लीट करके जमा करेंगे तो 10% अंक इंटरनल मार्क्स के असाइनमेंट के बेस पर दिए जाएँगे। और इंटरनल टेस्ट के जो 20% नंबर है वो किस प्रकार से दिए जाएँगे, तो आपको हम यहाँ बता दें कि जिस भी कॉलेज में आप प्राइवेट का फॉर्म भरेंगे वो कॉलेज आपके लिए दो इंटरनल टेस्ट कंडक्ट करेगा, इंटरनल टेस्ट वन और इंटरनल टेस्ट टू। और इन दो इंटरनल टेस्ट में से जिस भी टेस्ट में आप अधिक नंबर लाएँगे उसके वो अधिक नंबर जो आपको मिलेंगे उसे यूज किया जाएगा इंटरनल टेस्ट 20% इंटरनल मार्क्स देने के लिए। तो ये जो प्रणाली है ये केवल फर्स्ट ईयर के लिए, यानी फर्स्ट ईयर 24-25 में जो फर्स्ट ईयर की प्राइवेट की परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए लागू होगा। सेकेंड थर्ड ईयर के लिए जैसे व्यवस्था पहले चल रही थी वैसी व्यवस्था चलती रहेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस सत्र में जो फर्स्ट ईयर की परीक्षा देने वाले हैं, पहली बार जो प्राइवेट का फॉर्म भरेंगे उनके लिए ये प्रणाली लागू होगी। Thank you.